है। बात कर रहे हैं हम gender की, यानी लिंग की, ठीक। दूसरा एक वर्ड होता है sex, ठीक, इसको भी हिंदी में लिंग ही कहेंगे, ये आपको हिंदी में लिंग ही लिखा हुआ मिलेगा। पेपर में क्वेश्चन आ चुका है इसलिए मैं एक बार डिस्कस कर रही हूँ आपके साथ, ठीक। दोनों में डिफरेंस क्या हुआ फिर बताओ एक बार। भाई gender जो है वो एक सोशल कंस्ट्रक्ट है, समाज ने बनाया है कि लड़कियां ये पहनेंगी, लड़के वो पहनेंगे, लड़कियां ये करेंगी, लड़कियां ये जॉब करेंगी, लड़के वो काम करेंगे, है ना। ये हमने बनाया है, लड़कियां शादी के बाद घर जाएंगी लड़के के, ये हमारी सोसाइटी ने एक सोशल कंस्ट्रक्ट है। जैसे सोसाइटी ने बाकी नॉर्म्स बनाए हैं वैसा ही gender भी एक सोशल कंस्ट्रक्ट है। क्या है? सामाजिक संरचना है, सोशल कंस्ट्रक्ट है, समाज के द्वारा बनाया गया है, सामाजिक संरचना है। आराम से समझेंगे, कोई जल्दीबाजी नहीं है। सामाजिक संरचना है, ठीक है। वहीं अगर हम बात करें sex की तो ये एक बायोलॉजिकल कंस्ट्रक्ट है। क्या है? बायोलॉजिकल कंस्ट्रक्ट है, यानी जो हमारी बायोलॉजी से हमें मिला है, यानी हमारे जैविक संरचना है एक। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है और कई बार पूछा जा चुका है, जैविक संरचना है। तो आप जो लोग हिंदी मीडियम वाले भी हैं वो भी इस क्वेश्चन के आने पे इंग्लिश मीडियम की तरफ झांक के देख लेंगे, क्योंकि बाइलिंगुअल होता है पेपर, और देखेंगे कि sex लिखा है इंग्लिश में या gender लिखा है। अगर gender लिखा है तो वो सोशल कंस्ट्रक्ट है, यानी एक सामाजिक संरचना है जो समाज के द्वारा बनाई गई है। अगर sex लिखा है तो वो बायोलॉजिकल कंस्ट्रक्ट है, यानी हमारी जैविक संरचना के आधार पे हमारे अंदर जो अंतर है वो हमारा sex कहलाएगा या बायोलॉजिकल कंस्ट्रक्ट कहलाएगा।